हरे कृष्ण।
तो कल हमने एकादश अध्याय से पाठ किया था और हमने देखा था किस प्रकार पुनः सौनकादि ऋषि सुत गोस्वामी को याद दिलाते हैं कि हमें परीक्षित के जन्म की कथा सुनाइए। तो सुत गोस्वामी महाराज युधिष्ठिर के राज्य की पुनः प्रशंसा करते हुए और अब उत्तरा के गर्भ में परीक्षित महाराज को भगवान किस प्रकार रक्षा करते हैं वह कथा पे पुनः आ गए हैं और उसी सत्र को बता रहे हैं। कल हमने देखा कि किस प्रकार महाराज परीक्षित ने गर्भ में भगवान को अपने निकट आते हुए देखा। अभी आगे पढ़ेंगे श्लोक संख्या आठ से। अंगुष्ठ मात्र अमलम स्फुरात् पुराट मौलिनम अपि विदर्शनम श्यामम तडिवासनम अच्युतम। आशीष प्रभु अनुवाद पढ़िए। आशीष प्रभु अनुवाद पढ़िए।
राधे कृष्ण गुरु दंडवत प्रणाम। हे भगवान, केवल अंगूठा भर ऊंचे थे, किंतु वे थे अपूर्ण दिव्य। उनका <clears throat> शरीर अत्यंत सुंदर श्याम वर्ण का तथा अच्युत था और उनका वस्त्र बिजली के समान चमचमाता पीतवर्ण का तथा उनका मुकुट देवी देदीप्यमान सोने का था। बालक ने उन्हें इस रूप में देखा। राधे कृष्ण।
तो यहाँ पर परमात्मा का वर्णन हो रहा है, किस प्रकार परमात्मा का स्वरूप होता है। क्या बता रहे हैं कि परमात्मा कितने बड़े होते हैं, अंगूठे के परिमाण के बराबर होते हैं। जैसे हमारे शरीर का अंगूठा है तो मनुष्य जीवन में परमात्मा अंगूठे के समान होते हैं। तो इसी परिमाण में अलग-अलग जीवात्माओं के साथ परमात्मा निवास करते हैं और उनके शरीर सुंदर श्याम वर्ण का, और यद्यपि वह जीवात्मा के साथ शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं, लेकिन जीवात्मा च्युत होती है क्योंकि वो माया से प्रभावित हो जाती है, लेकिन परमात्मा अच्युत होते हैं। वह भौतिक शरीर के अंदर रहते हुए भी उससे प्रभावित नहीं होते और उनकी दिव्य स्थिति में वह विद्यमान रहते हैं। ऐसी स्थिति में उस बालक ने परमात्मा का दर्शन किया।
श्रीमद्दीर्घ चतुर्बाहुं तप्त कंचन कुंडलम शता शताजक्षं गदापाणिम् आत्मात्मरं सर्वतो दिशं परिभ्रमन्तम् उला उल्काभं ब्रह्मयन्तं गदामुहुः। सुजाता माता जी अनुवाद पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। श्री भगवान चार भुजाओं, सोने के कुंडलों तथा क्रोध से रक्त जैसे लाल नेत्रों से सुशोभित थे। जब वे चारों ओर घूम रहे थे तब उनकी गदा उनके चारों ओर गिरते तारे उल्का की तरह निरंतर चक्कर लगा रही। हरे कृष्ण।
तो उस प्रकार चतुर्भुज में रूप में भगवान शंख चक्र गदा पद्म लेते हुए और उनकी गदा को चारों तरफ घुमाते हुए भगवान <clears throat> निरंतर उस बालक की गर्भ में संरक्षण करने के लिए प्रस्तुत थे। देवहूति प्रिय माता जी तात्पर्य पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दत्त प्रणाम। ब्रह्म संहिता अध्याय पांच में कहा गया है कि परम ईश्वर गोविंद अपने एक पूर्ण अंश से ब्रह्मांड मंडल में प्रवेश करते हैं और वे अपने आप परमात्मा रूप में न केवल प्रत्येक जीव के हृदय में अपितु भौतिक तत्वों के प्रत्येक परमाणु में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रकार भगवान अपने अचित्य शक्ति में सर्वव्यापी हैं और इस तरह वे अपने प्रिय भक्त महाराज परीक्षित के रक्षा करने के लिए उत्तरा के गर्भ में प्रविष्ट हुए। भगवत गीता नाइन पॉइंट थर्टी वन में भगवान हर एक को अस्वस्थ आश्वस्त करते हैं कि उनके भक्तों का कभी भी विनाश नहीं होता। कोई भी भगवान के भक्त को नहीं मार सकता, क्योंकि भगवान उनकी रक्ष, उसकी रक्षा करते हैं और भगवान जिसे मारना चाहते हैं उसे कोई भी बचा नहीं सकता। <clears throat> भगवान सर्वशक्तिमान है, अतः वे चा-, <clears throat> चाहे वे तो मार भी सकते हैं और बचा भी सकते हैं। वे उस विषम परिस्थिति में उत्तरा के गर्भ में भी अपने भक्त महाराज परीक्षित को ऐसे रूप में दिखाई पड़े जो उनकी उसकी दृष्टि के अनुरूप था। भगवान हजारों ब्रह्मांडों से भी बेहद रूप धारण कर सकते हैं, साथ ही परमाणु से भी लघु बन सकते हैं। द-, दयालु तो वे हैं ही, अतः वे जीवन जीव की सीमित दृष्टि के अनुरूप बन जाते हैं।
तो
वे असीम हैं, वे अपनी किसी गणना की परिधि से सीमित नहीं है। वे हम जितना सोच सकते हैं उससे भी अधिक विशाल और हमारी चिंतन शक्ति से अधिक, अधिक लघु बन सकते हैं, किंतु प्रत्येक दशा में वे वही
यहाँ पर बताया जा रहा है भगवान की असीम शक्तियां हैं और भगवान अपनी असीम शक्तियों से पूरे ब्रह्मांड को धारण करते हैं। ब्रह्म संहिता में बताया है कि परमाणु और बड़े बड़े ग्रहों में भी, चाहे छोटे से छोटा परमाणु हो, चाहे बड़े से बड़े ग्रह हो, बड़े से बड़े ब्रह्मांड हो, उन सबको चलायमान रखने के लिए परमात्मा रूप में भगवान सब स्थानों में प्रवेश करते हैं। तो परीक्षित को बचाने के लिए गर्भ में उनकी उपस्थिति कोई आश्चर्यजनक बात नहीं थी, क्योंकि भगवान तो वैसे भी हर कण कण में विद्यमान होते हैं किसी भी वस्तु को चलायमान रखने के लिए। तो ये भगवान की असीम शक्तियों का यहाँ पर प्रदर्शन हो रहा है। माधवी प्यारी माता जी पढ़िए आगे।
हरे कृष्णा प्रभु, दंडवत प्रणाम। उत्तरा के गर्भ में अंगूठे के तुल्य विष्णु में तथा वैकुंठ धामवासी पूर्ण नारायण रूप में कोई अंतर नहीं है। वे अपने विभिन्न असमर्थ भक्तों की सेवा स्वीकार करने के लिए ही अर्च विग्रह स्वरूप स्वीकार करते हैं। अर्च विग्रह अर्थात भौतिक तत्वों से बने भगवान के रूप की कृपा से भौतिक जगत के सारे भक्त सरलता से भगवान तक पहुंच सकते हैं, यद्यपि वे भौतिक इंद्रियों द्वारा अग्रह हैं। अतएव अर्च विग्रह भगवान का पूर्ण आध्यात्मिक स्वरूप है, जिसे भौतिक भक्त देख सकते हैं। भगवान के ऐसे अर्च विग्रह को कभी भौतिक नहीं माना जाता। यद्यपि बद्धजीवों के लिए पदार्थ तथा आत्मा में काफी अंतर होता है, किंतु भगवान के लिए पदार्थ तथा आत्मा में कोई अंतर नहीं होता। भगवान के सारे सारा अस्तित्व केवल आध्यात्मिक है। इसी तरह भगवान के साथ घनिष्ठ संबंध रखने वाले शुद्ध भक्त के लिए आध्यात्मिक अस्तित्व के अतिरिक्त और कुछ नहीं होता। हरे कृष्णा।
तो इस प्रकार ऐसा नहीं है कि भगवान केवल परीक्षित महाराज के लिए ही वहां प्रकट हुए, हमारे लिए भी अर्चा विग्रह के रूप में भगवान प्रकट होते हैं और वह रूप भी उतना ही आध्यात्मिक है जितना आध्यात्मिक रूप परीक्षित महाराज ने परमात्मा में देखा, और वह हमारी सेवा स्वीकार करने के लिए, हमें संरक्षण प्रदान करने के लिए हमेशा हमेशा प्रस्तुत रहते हैं। अगला श्लोक। अस्त्र तेजस्व गदया निहारम एव गोपतै विद्यमन्तं सन्निकर्षे पर परियक्षत क इति यसौ। पायल माता जी पढ़िए अनुवाद।
हरे कृष्णा प्रभु जी। श्री भगवान उस ब्रह्मास्त्र के, के तेज को विनष्ट करने में इस प्रकार संलग्न थे जिस प्रकार सूर्य ओस की एक बूंद को उड़ा देता है। ये बाल वे बालक को दिखाई पड़े तो वह सोचने लगा कि मैं कौन हूँ, कि वे कौन थे।
जिस प्रकार एक ओस की बूंदें जैसे ही सूर्य उदित होता है वैसे ही ओस की बूंदें विलुप्त हो जाती हैं सूर्य के प्रकाश से। उसी प्रकार भगवान का तेज इतना था कि उसके सामने ब्रह्मास्त्र का तेज को ओस की बूंदों के समान बताया है। और वह बालक ने जो उनका दर्शन किया तो वह हमेशा सोचने लगा कि वो कौन थे। परीक्षितः, परीक्षा करने लगे कि वो कौन थे जिसको मैंने देखा था, जिसने मेरी रक्षा की थी। इसलिए बाद में जाके उनका नाम परीक्षित पड़ा, क्योंकि हमेशा जन्म के बाद भी वो, वो चिंता करते थे कि वो कौन था जिसने मेरी आकर के रक्षा की थी। परीक्षित ही। अगला, विद-, विधूय तद अमेयात्मा भगवान धर्म गुद विभो मिशतो दश दशमासस्य तत्रैवांतर्दधे हरि। अजय प्रभु पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। इस प्रकार बालक को देखते देखते प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक जीव के परमात्मा तथा धर्म के पालक पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान जो समस्त दिशाओं में व्याप्त है, वो काल तथा देश की सीमाओं से परे है, तुरंत अंतर्ध्यान हो गए। हरे कृष्णा प्रभु।
तो वह बालक चिंता ही कर रहा था कि ये कौन व्यक्ति है, इतने सुंदर हैं, इतने शक्तिमान हैं, मुझे बचाने के लिए आए हैं। तो वह मासूम बालक यह सोच ही रहा था कि इतने में भगवान ने उनकी रक्षा की और फिर वहां से अंतर्धान हो गए। तो उस प्रकार से भगवान ने परीक्षित महाराज को गर्भ में ही दर्शन दिया। सुमन माता जी यहाँ से तात्पर्य पढ़िए। प्रत्येक जीव, सुमन माता जी
हरे कृष्णा हरे कृष्णा प्रभु दंडवत प्रणाम।
हाँ पढ़िए।
प्रत्येक जीव प्रत्येक जीव देश तथा काल में सीमित है। यद्यपि गुणात्मक रीति से जीव भगवान से अभिन्न है, लेकिन मात्रात्मक दृष्टि से परमात्मा तथा सामान्य जीवात्मा में काफी अंतर होता है। भगवत गीता में जीवात्मा तथा परमात्मा दोनों को सर्वव्यापी कहा गया है। येन सर्वमिदं तदम। फिर भी इन दोनों के सर्वव्यापक व्यापकत्व में अंतर होता है। सामान्य जीव या आत्मा अपने खुद के शरीर में ही सर्वव्यापी हो सकता है, किंतु परमात्मा समस्त देश तथा काल में व्याप्त है। हरे कृष्णा प्रभु।
तो यहाँ पर बताया है कि क्योंकि जीवात्मा भगवान का ही अंश है, तो जितने गुण भगवान में होते हैं उतने ही गुण जीवात्मा भी होते हैं। अब आत्मा जैसे पूरे शरीर के पूरे शरीर में व्याप्त होती है अपनी चेतना के माध्यम से। आपके मान लीजिए कोई भी शरीर के किसी भी अंग में कोई आघात करे, थोड़ा सा भी काटा पीटी करे, तो आपको बहुत दर्द होगा, क्योंकि आपके शरीर में पूर्ण रूप से चेतना में आप विद्यमान हैं। लेकिन भगवान कैसे श्रेष्ठ हैं? क्योंकि वो पूरे विश्व में, पूरे चराचर जगत में, पूरे जीवात्माओं में सब में विद्यमान है। तो जिस प्रकार आत्मा अपने शरीर में सर्वव्यापी होती है, परमात्मा प्रत्येक जीवात्मा के लिए, हर ब्रह्मांड के लिए, हर कण कण के लिए विद्यमान रहते हैं। तो इसलिए वह सर्वव्यापी हैं। आत्मा सर्वव्यापी है शरीर के माध्यम से, और परमात्मा सर्वव्यापी है हर क्षेत्र में उनकी उपस्थिति के माध्यम से। तो यहाँ पर उन परमात्मा को देश और काल के परे बताया। देश के परे मतलब वो हर स्थान में प्रकट हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई सीमा उनको बांध दे। और काल से भी सीमित नहीं है, क्योंकि काल का प्रभाव भगवान के ऊपर नहीं पड़ता है, वह उस उस काल काल के प्रभाव से भी ऊपर है। योगिता माता जी आगे पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। यहाँ पर उन्हें धर्म पालक कहा गया है। जो भी भगवान के शरणागत हो चुका है वह धर्मात्मा है और उसका विशेष रूप से भगवान द्वारा सभी परिस्थितियों में रक्षण किया जाता है। भगवान परोक्ष रूप से अधर्मियों के भी रक्षक है, क्योंकि वे अपनी बहिरंगा शक्ति के द्वारा उनके पापों को परिशोधित करते हैं। यहाँ पर भगवान को दसों दिशाओं से वस्त्रावृत कहा गया है। इसका अर्थ यह हुआ कि वे दसों दिशाओं में ऊपर तथा नीचे वस्त्रों से आभूषित है। वे सर्व विद्यमान है और स्वच्छ से कहीं भी प्रकट तथा अंतर्धान हो सकते हैं। बालक परीक्षित की दृष्टि से उनके ओझल होने का यह अर्थ नहीं है कि वे किसी अन्य स्थान से आकार वहां प्रकट हुए थे। वे वही विद्यमान थे और उनके अंतर्धान होने के बाद भी वे नहीं थे। हरे कृष्ण प्रभु।
तो भगवान को धर्म पालक बोला है। धर्म पालक मतलब जो धर्म का पालन करने वाले भक्त हैं, धर्मात्मा जो हैं, उनकी रक्षा भगवान विशेष रूप से करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अधर्मियों का नहीं करते। अधर्मी भी भगवान के ही पुत्र हैं, उनकी रक्षा दूसरे रूप से करते हैं। उनकी रक्षा माया के रूप से करते हैं। माया शक्ति उनको उनके पापों का जब दंड देती है तो वह समझते हैं कि अरे मैं इतने पापों के दंड को भोग रहा हूँ, मुझे पाप थोड़े कम करने चाहिए। चाहे इस प्रक्रिया में कई समय, कोई जन्म लग जाए, लेकिन भगवान कर्म बंधनों का फल क्यों देते हैं माया के द्वारा? जिससे धीरे धीरे जीवात्मा यह समझे कि नहीं नहीं, मैं इतने पाप कर रहा हूँ, इस पाप की वजह से मुझे कष्ट हो रहा है, तो मुझे पाप नहीं करने चाहिए। तो भगवान उस तरह माया के माध्यम से भी संरक्षण देते हैं जीवात्मा को, और प्रत्यक्ष रूप से उन भक्तों को देते हैं जो भक्त उनके ऊपर पूर्ण रूप से समर्पित हैं। ततः सर्वगुणा गुणोदर के शानुकूला ग्रहोदये जाज्ञे वंशधरा पांडोर भूया पांडोर इव इवौजसा। धनंजय गोविंद प्रभु जी पढ़िए। राहुल प्रभु आप पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
कृष्णा प्रभु दंडवत प्रणाम।
ओके ओके, धनंजय प्रभु पढ़िए, धनंजय गोविंद।
जीव पर ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव कोई कल्पना नहीं है, अपितु वास्तविकता है कि जैसा कि श्रीमद् भागवत में पुष्टि हो रही है, प्रत्येक जीव हर क्षण प्रकृति के नियमों द्वारा नियंत्रित होता रहता है, ठीक उसी तरह जिस प्रकार नागरिक राज्य द्वारा नियंत्रित होता है।
तो इस श्लोक के अनुवाद में बताया जा रहा है, तत्पश्चात जब क्रमशः सारी राशि तथा नक्षत्रों से शुभ लक्षण प्रकट हो आए, तब पांडु के उत्तराधिकारी ने जन्म लिया, जो पराक्रम में उन्हीं के समान थे। तो जैसे ही शुभ नक्षत्र शुभ समय आया, वैसे ही महाराज परीक्षित ने पांडुओं के उत्तराधिकारी के रूप में जन्म लिया। प्रभुपाद तात्पर्य बता रहे हैं कि यह सब ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव कल्पना, कल्पना नहीं है, वरन यह प्रमाणित है। जीवों की प्रकृति के हिसाब से, जीवों के कर्मों के हिसाब से उसको यह ग्रहों का, आ, ग्रहों का समन्वय में जन्म लेना होता है और यह उसके आगे के भाग्य को निर्धारित करते हैं। राहुल प्रभु आगे पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु दंडवत प्रणाम। हमारे कर्मों का निर्णय उच्च अधिकारियों अर्थात श्री भगवान के दूतों द्वारा होता है और इस तरह हमें अपने अपने कर्मों के अनुसार शरीर प्राप्त होते हैं। प्रकृति का नियम इतना सूक्ष्म है कि हमारे शरीर के प्रत्येक अंग पर उन्हीं ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव पड़ता है और जीव को यह क्रियाशील शरीर इसलिए प्राप्त होता है कि वह ऐसे ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव को साध कर अपनी कारगर अवधि को पूरा कर सके। अतएव मनुष्य का भाग्य उसके जन्म काल के ग्रह नक्षत्रों द्वारा निर्धारित होता है और विद्वान ज्योतिषी उसकी तथ्यपरक कुंडली तैयार करता है। हरे कृष्ण।
तो यह पूरा एक गणित है, जिस प्रकार जीवात्मा कर्म करता है उस प्रकार ग्रह नक्षत्रों की गति में वह अगला जन्म लेता है।
और उन ग्रह नक्षत्रों की गति जन्म समय के अनुसार गणना की जा सकती है और ज्योतिषी उसके हिसाब से आगे का भविष्य बता सकते हैं, क्योंकि उसका जन्म उसी कर्म बंधन के हिसाब से होता है और उसी ग्रह नक्षत्रों में उसका जन्म होता है कि उसको आगे के जीवन में क्या-क्या भोगना है। तो इसलिए हमारे पुराने कर्मों के अनुसार हमें आज का भविष्य प्राप्त होता है। तो ये पूरा का पूरा गणित है कर्म बंधन का। सविता माता जी आगे पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। जिस प्रकार किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति का स्वागत उचित स्थान तथा उचित समय पर किया जाता है, उसी प्रकार भगवान द्वारा विशेष विशेष रूप से सुरक्षित महाराज परीक्षित जैसे व्यक्ति के स्वागतार्थ ऐसा उपयुक्त क्षण चुना गया था, जब सारे शुभ ग्रह एकत्र होकर राजा पर अपना प्रभाव डाल सके। इस तरह उनका जन्म हुआ और वे श्रीमद् भागवत के महान नायक कहलाए।
अब जब भगवान के शुद्ध भक्त जन्म लेते हैं तो फिर क्या होता है, ये सारे ग्रह नक्षत्र चिंता करते हैं कि हम कैसे इस शुद्ध भक्त की मदद कर सकें। जैसे मान लीजिए अभी आप फुटबॉल का वर्ल्ड कप देखने के लिए गए तो हर व्यक्ति ये सोचेगा कि स्टेडियम में मैं कौन सी बेस्ट जगह पर बैठूं जिससे मुझे पूरा का पूरा मैच बढ़िया दिखाई दे। उसी प्रकार से ग्रह नक्षत्र भी सोचते हैं कि अरे भगवान का इतना महान भक्त अवतार ले रहे हैं, इस भूमि पर अभी जन्म लेने वाले हैं, तो मैं सबसे अच्छी जगह पर जाकर के बैठ जाऊं जिससे इनकी लीला में मैं समर्थन दे पाऊं। तो इसलिए भगवान के भक्त जब अवतार लेते हैं, जब जन्म लेते हैं, तो उस समय पर भी ग्रह नक्षत्र सबसे पवित्र स्थानों में बैठे होते हैं। तो इसीलिए महाराज परीक्षित के जन्म के समय सारे ग्रह नक्षत्र शुभ स्थिति में बैठे थे और उस शुभ स्थिति में महाराज परीक्षित का जन्म हुआ। अगला श्लोक। तस्य प्रीतमना राजा विप्रे धौम्य कृपादिभिः जातकं कारयमास वाचयित्वा च मंगलम। विनोद प्रभु पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। महाराज परीक्षित के जन्म से अत्यंत संतुष्ट हुए राजा युधिष्ठिर ने जात संस्कार करवाया। धौम्य, कृप इत्यादि विद्वान ब्राह्मणों ने शुभ स्रोत का पाठ किया। हरे कृष्ण प्रभु।
तो जन्म के बाद यह बहुत महत्वपूर्ण संस्कार है, जात संस्कार। महाराज परीक्षित ने अपने अग्रजों को बुलाया, धौम्य ऋषि, कृपाचार्य इत्यादियों को बुला करके उन्होंने शुभ स्तोत्रों का पाठ कराया और इस बालक की आध्यात्मिक उन्नति के लिए जात संस्कार करवाया। अनीता माता जी तात्पर्य पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। वर्णाश्रम धर्म में वर्णित संस्कारों को संपन्न कराने में निपुण हो ऐसे श्रेष्ठ तथा बुद्धिमान ब्राह्मणों की आवश्यकता है। जब तक ये संसार संपन्न नहीं, संस्कार संपन्न नहीं कराए जाते, तब तक अच्छी संतान की संभावना नहीं है। और इस कलयुग में इस संस्कार विधि के अभाव में सारे संसार की जनता शूद्र गुण वाली या इससे भी निम्न होती है। किंतु समुचित सुविधाओं तथा उत्तम ब्राह्मणों के अभाव के कारण इस युग में वैदिक संस्कारों का पुनः पुनरुद्धार पुनरुद्धार कर पाना संभव नहीं है। लेकिन इस युग के लिए अन्य पद्धति भी संस्तुत है और वह है पांच रात्रिक पद्धति। यह पांच रात्रिक पद्धति शूद्र श्रेणी के लोगों पर लागू की जाती है, जो कलयुग की प्रजा मानी जाती है और युग तथा काल के अनुरूप संस्तुत की जाने वाली यही संस्कार विधि है। किंतु यह संस्कार विधि केवल आध्यात्मिक विकास के निमित्त है, अन्य किसी कार्य के लिए नहीं। आध्यात्मिक उन्नति कभी उच्च या निम्न पैतृकता से नियंत्रित नहीं होती।
तो यहाँ पर बताया जा रहा है कैसे ये संस्कारों का प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। लेकिन कलयुग में स्थिति इतनी गंभीर है कि लोग आध्यात्मिक मार्ग में बढ़ने की बजाय भौतिक कार्यकलापों में ज्यादा संलग्न होते हैं और उस प्रकार प्रमाणित ब्राह्मणों के अभाव में लोगों की रुचि के पतन के द्वारा असंस्कार संभव नहीं है। तो जब संस्कार नहीं करते हैं तो फिर क्या करा जाए? तो फिर दूसरा एक उपाय है पंचरात्र विधि। पंचरात्र विधि मतलब भगवान की सेवा, अर्च विग्रहों की सेवा, मंदिर में जाकर के सेवा, व्रत, तप आत्या जिसे हम एकादशी व्रत करते हैं इत्यादि, यह सब पंचरात्र विधि के माध्यम से जीवात्मा धीरे धीरे शुद्ध होती है। तो जिनके संस्कार नहीं हुए हैं उनको पंचरात्र विधि करना बहुत आवश्यक है, जिसके द्वारा वो धीरे धीरे शुद्ध हो जाएंगे। रंजना माता जी आगे पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी गर्भाधान संस्कार के बाद अन्य संस्कार भी होते हैं, यथा सीमे यथा सीमांतो प्रियन सद सक्षणम इत्यादि, जो गर्भ अवस्था काल में संपन्न होते हैं। और जब शिशु का जन्म होता है तो सबसे पहला संस्कार जात कर्म है। यह संस्कार महाराज युधिष्ठिर द्वारा राजपुरोहित धैम्य धौम्य तथा महान सेनापति एवं पुरोहित कृपाचार्य जैसे योग योग्य ब्राह्मणों की सहायता से संपन्न कराया गया। महा।
महाराज युधिष्ठिर ने इन दोनों विद्वानों तथा योग पुरोहितों को सहायता के लिए तमाम तमाम उत्तम ब्राह्मणों को लाकर यह उत्सव संपन्न कराया। अतएव सारे संस्कार अर्थात शुद्धिकरण की विधियां मात्र औपचारिकताएं या सामाजिक उत्सव ही नहीं, अपितु यह व्यवहारिकणी व्यवहारणीय है और धैर्य धौम्य तथा कृप, कृप जैसे योग ब्राह्मणों द्वारा सफलतापूर्वक संपन्न कराए जाते हैं। इस युग में ऐसे ब्राह्मण न केवल विरले हैं अपितु उपलब्ध भी नहीं होते हैं। अतएव इस पतित युग में आध्यात्मिक उन्नति के लिए गो गोस्वामी जन वैदिक अनुष्ठानों की उपेक्षा पंचरात्रिक सूत्रों को सूत्रों की कियता प्रदान करते हैं। हरे कृष्ण।
तो यहाँ पर प्रभुपाद बता रहे हैं कि किस प्रकार ये जितने भी अनुष्ठान होते थे, संस्कार होते थे, ये मात्र औपचारिकताएं नहीं थे, या इस तरह नहीं कि यहाँ सामाजिक उत्सव का एक बहाना मिल गया, रिश्तेदारों के साथ हम बैठेंगे, अब गप्पे मारेंगे। आजकल वैसा ही होता है, बड़े-बड़े अनुष्ठान लोग करते हैं और जब पूजा की बात आती है तो लोग क्या बोलते हैं, जल्दी जल्दी खत्म करो। और जब पूजा खत्म होने के बाद क्या करेंगे, बढ़िया खाएंगे पिएंगे, बैठ के गप्पे मारेंगे। तो ये संस्कार इसलिए नहीं होते थे कि हम बड़े-बड़े अनुष्ठान करें, लोगों को बुलाएं और एक हमारी, अ, अ, एक तरह से आध्यात्मिक किटी पार्टी हो जाए। ये उनका अभिप्राय नहीं था। अभिप्राय था कि व्यक्ति का आध्यात्मिक उत्थान हो। तो अभी ये संस्कारों के अभाव में क्या किया जाए, कम से कम अब पंचरात्र विधि में व्यक्ति को संलग्न होना चाहिए। जो हो गया हो गया। अभी विवाह संस्कार के पहले ही सारे संस्कार होते हैं, विवाह के बाद तो एक ही संस्कार होता है, अंतिम संस्कार। तो <laughs> अभी जिनका ये सब संस्कार हो गए, जैसे भी कच्चे पक्के हुए हैं, कम से कम अभी पंचरात्र विधि में अपने आप को संलग्न करना चाहिए और शुद्ध होना चाहिए। यहाँ प्रभुपाद बाद में कृपाचार्य के बारे में बता रहे हैं। सरदबन महर्षि जो गौतम वंश में आए थे, वो सरदबन महर्षि की जब भेंट जनपदी नामक एक अप्सरा से हुई तो दो बच्चों की उत्पत्ति हुई, एक लड़का और एक लड़की। जुड़वा बच्चे थे, कृपा, कृपा और कृपी। ये बहन भाई दोनों का जन्म हुआ था। इनको महाराज शांतनु ने जंगल में शिकार करते समय प्राप्त किया। और दोनों शांतनु कौन थे? भीष्म पितामह के पिता। तो ये महाराज शांतनु दोनों बच्चों को घर ले आए और दोनों को ब्राह्मण प्रवृत्ति का जान उनको द्रोणाचार्य के समान ब्राह्मण स्वीकार किया। कृपाचार्य बाद में जाकर के हस्तिनापुर के एक पुरोहित के रूप में कार्य करने लगे। महाभारत के युद्ध में उन्होंने दुर्योधन के तरफ़ से युद्ध किया, लेकिन बाद में जब युद्ध समाप्त हो गया तो पुनः महाराज युधिष्ठिर के साथ आकर के वह उनके राज्य में समर्थन देने लगे, सहयोग देने लगे। तो कृपाचार्य को गुरुवत युधिष्ठिर महाराज मानते थे और इस संस्कार के लिए भी उन्होंने उनको बुलाया। अगला श्लोक। हिरण्यं गां महिं ग्रामं हस्ति अश्वं नृपतिर्वरं प्रादात् स्वनन च विप्रेभ्य प्रजातीर्थे स्वतीर्थवित्। शकुन माता जी पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु तात्पर्य से पढ़ना है प्रभु जी।
अनुवाद।
हरे कृष्णा प्रभु धन्यवाद प्रणाम। श्रील प्रभुपाद की जय। पुत्र के जन्म लेने पर राजा ने ब्राह्मणों को सोना, भूमि, ग्राम, हाथी, घोड़े तथा उत्तम अन्न दान में दिया, क्योंकि वे जानते थे कि कैसे, कहाँ और कब देना चाहिए। हरे कृष्णा प्रभु।
तो महाराज युधिष्ठिर ने जैसे ही परीक्षित महाराज का जन्म हुआ वैसे ही दान दिया। हमारा जन्मदिन होता है तो हम अपेक्षा करते हैं कि हमको कौन गिफ्ट देगा, लेकिन वैदिक संस्कृति ये नहीं है। वैदिक संस्कृति है जन्म इत्यादि महोत्सवों पे हम दूसरों को दान देते हैं। तो इस प्रकार महाराज युधिष्ठिर ने ब्राह्मणों को और सन्यासियों को दान दिया, क्योंकि वो दान ग्रहण करने के लिए वह लोग अधिकारी व्यक्ति हैं। हर किसी को दान नहीं दिया जाता है। गीता में बताया तीन तरह के दान हैं। तो सतोगुण में दान जो होता है वह होता है सुपात्र को सही समय पर सही स्थिति में दान देना, यह सतोगुण का दान कहलाता है। और कुपात्र को दान जब दिया जाता है वह तमोगुण का दान कहलाता है। तो उस प्रकार दान महाराज युधिष्ठिर ने नहीं दिया, वरन उन्होंने सुपात्रों को सही लग्न में और सही सोना चांदी इत्यादि जो भी दान दिया वह सब दान सही व्यक्तियों को दिया। तो पहले के जो ब्राह्मण होते थे वो ऐसे नहीं कि दस बीस रुपए की दक्षिणा के लिए इधर उधर भटकते थे, उनके पास बहुत सामर्थ्य होता था। राजा प्रजा सब उनको बहुत दान दक्षिणा दे करके समृद्ध रखती थी, जिससे उनको किसी प्रकार का अभाव ना हो और वो आध्यात्मिक मार्ग में अग्रसर हो और पूरे समाज को अच्छी दिशा दिखा पाए। और ये ब्राह्मण फिर बाकी लोगों की मदद करते थे, यथा अपने योग्यता के हिसाब से समाज में जहां जरूरत है ये ब्राह्मण बाकी लोगों की मदद करते थे। तो उस प्रकार ब्राह्मणों का बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका वर्णाश्रम में हुआ करती थी। हरिप्रिया माता जी आगे पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। तीर्थविद शब्द महत्वपूर्ण है क्योंकि राजा को पता था कि कहाँ और कब दान दिया जाए। दान कभी व्यर्थ नहीं जाता, ना वह निरुद्देश्य होता है। शास्त्रों के अनुसार दान उन व्यक्तियों को दिया जाता था जो अपनी आध्यात्मिक प्रबुद्धता के बल पर दान लेने के पात्र होते थे। तथा कथित दरिद्र नारायण जो अनाधिकृत व्यक्तियों द्वारा परम भगवान के बारे में फैलाई गई एक भ्रांत धारणा है, उसका उल्लेख दान के सुपात्र के रूप में शास्त्रों में कभी भी नहीं मिलता है। कोई भी दरिद्र व्यक्ति घोड़े, हाथी, भूमि तथा ग्रामों के रूप में इतना मुक्त हस्त दान नहीं पा सकता था। निष्कर्ष यह निकला कि बुद्धिमान व्यक्तियों या भगवान की सेवा में लगे हुए ब्राह्मणों का इस तरह पालन होता था कि उन्हें शरीर की आवश्यकताओं की चिंता नहीं रहती थी तथा राजा एवं अन्य गृहस्थ खुशी खुशी उनके सुख का ध्यान रखते थे।
तो इस प्रकार जो पाप कर्म में लिप्त है, यदि आप उसको ज्यादा सुविधाएं देंगे तो वो और ज्यादा पाप कृत्य करेगा। तो उनके शारीरिक निर्वाह के लिए राजा प्रयास करते थे वो अलग बात है, लेकिन इतने बड़े बड़े दान, सोना चांदी के दान, ये सब वो ब्राह्मणों को देते थे जो भगवान की सेवा में रत हैं और जिससे वो लोग आगे जाकर के पूरे समाज के कल्याण के लिए रत रहें, उनको अपने शरीर निर्वाह के लिए, परिवार नियोजन के लिए किसी प्रकार का कोई कष्ट ना हो। तो इस प्रकार बड़े बड़े दान ब्राह्मणों को युधिष्ठिर महाराज ने दिए। तम ऊचुर ब्राह्मणस्तुष्टा राजानां प्रश्रयन्वितम् एष हि अस्मिन् प्रजातन्तौ पुरूणां।
कुरूणां पौरवर्षभ।
सागरिका माता जी पढ़िए,
राजनं प्रश्रयन्वितम् एष यस्मिन्
सागरिका माता जी पढ़िए।
कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
प्रजातन्तो पुराणाम्।
राजा के दान से अत्यधिक संतुष्ट विद्वान ब्राह्मणों ने राजा को पुरुओं में प्रधान कहकर संबोधित किया और बताया कि उनका पुत्र निश्चय ही कुरुओं की परंपरा में है। हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत।
तो महाराज पुरु के वंश में जिस प्रकार से परीक्षित महाराज का जन्म हुआ है और युधिष्ठिर महाराज उस, उस संतान की गुणों को देख करके, उस प्रवृत्तियों को देख करके उनको बता रहे थे किस प्रकार ये निश्चित ही परंपरा में आया हुआ एक महान राजा बनेगा और बाद में जाके बहुत महान कार्य करेगा। तो ब्राह्मण युधिष्ठिर महाराज को और ज्यादा आश्वासन देते हुए आगे बताते हैं इस बालक के बारे में। देवेनेप प्रतिघातेन शुक्ले संस्थानुपेयुषि रतो वानुग्रहार्थाय विष्णुना प्रभ विष्णुना। राहुल प्रभु पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु, दंडवत प्रणाम। ब्राह्मणों ने कहा, यह निष्कलंक पुत्र आप पर अनुग्रह करने के लिए सर्वशक्तिमान तथा सर्वव्यापी भगवान विष्णु द्वारा बचाया गया है। उसे तब बचाया गया जब वह दुर्निवार अतिदैवी अस्त्र द्वारा नष्ट होने ही वाला था।
तो ब्राह्मणों ने युधिष्ठिर महाराज को याद दिलाया कि देखिए आपका वंश महान है, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन यह जो संतान अभी जन्म ली है यह बहुत विशेष क्यों है? क्योंकि स्वयं भगवान ने उनको जा करके रक्षा की है, इसीलिए ये बहुत महान बन गए हैं। आपका कुल तो श्रेष्ठ है ही, वो उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन भगवान ने स्वयं ने आकर के इनकी रक्षा की है, इसलिए ये महान बन गए हैं। क्यों भगवान ने रक्षा की? प्रभुपाद तात्पर्य में दो कारण बता रहे हैं। पायल माता जी पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी। सर्वशक्तिमान तथा सर्वव्यापी श्री विष्णु श्री कृष्ण द्वारा शिशु परीक्षित के दो कारणों से बचा लिया गया था। पहला कारण यह था कि श्री भगवान का विशुद्ध भक्त होने के कारण अपनी माता के गर्भ में यह शिशु निष्कलंक था। दूसरा कारण यह था कि यह शिशु पुण्यात्मा राजा युधिष्ठिर के पवित्र पूर्ण पूर्वज पुरु के वंश का एकमात्र उत्तराधिकारी था। श्री भगवान चाहते हैं कि पवित्र राजाओं की परंपरा चलती रहे, जिससे वे शांतिमय तथा संपन्न जीवन की वास्तविक प्रगति के लिए उनके प्रतिनिधियों के रूप में पृथ्वी पर राज्य करें। हरे कृष्ण।
दो कारण यहाँ पर बता रहे, बताए हुए हैं। एक तो क्या बताया है, पहला <clears throat> कि वह भगवान के भक्त थे इसलिए पूर्ण रूप से विशुद्ध थे। अब विशुद्ध आत्माओं की तो भगवान रक्षा करते ही है, सात्वताम पति हमने पहले भी देखा है। और दूसरा कारण है कि शुद्ध होते ना होते, क्योंकि पूर्वज उनके पांडव हैं, उनके वंश की रक्षा करना भगवान का कर्तव्य है, बाद में जा करके भी उनको ठोक पीट के सही कर देते। लेकिन दोनों कारणों से भगवान ने उनकी रक्षा की। एक तो पूर्वज उनके पांडव हैं, उनके वंश को बचाना बहुत महत्वपूर्ण है, और दूसरा वह निष्कलंक बच्चा था, गर्भ में ही भगवान का भक्त था, तो उस प्रकार से उनकी रक्षा करना भगवान का कर्तव्य बनता है। बसंत प्रभु आगे पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। भगवान भगवान क्या चाहते हैं कि भौतिक सृष्टि के आगे पीछे मंडराने वाले बद्ध जीवों का उद्धार हो, जिससे वे भगवत धाम वापस आ सके। इस तरह भगवान वेदों जैसा दिव्य साहित्य निर्मित करके संतों तथा साधुओं को दूत के रूप में भेजकर तथा अपने प्रतिनिधि अर्थात गुरु नियुक्त करके उनकी सहायता करते हैं। ऐसा दिव्य साहित्य, ऐसे दूत तथा भगवान के ऐसे प्रतिनिधि निष्कलुष श्वेत होते हैं, क्योंकि भौतिक गुणों का कलमश उन्हें स्पर्श तक नहीं कर पाता। जब भी उन्हें विनाश का संकट आता है तो भगवान सदैव उनकी रक्षा करते हैं।
तो भगवान सोच रहे हैं कि हमने तो परीक्षित का जन्म करवाना है, क्योंकि आगे जाके परीक्षित के माध्यम से भागवत आएगी और करोड़ों लाखों लोग भागवत के माध्यम से मेरे धाम में वापस आएंगे।
हरे कृष्ण।
लेकिन ये अश्वत्थामा पहले ही परीक्षित को मारने वाला है, तो हमारे प्रोग्राम को तो डिस्टर्ब कर रहा है, तो इसलिए भगवान आकर के परीक्षित की रक्षा करते हैं, क्योंकि भगवान के भेजे हुए शुद्ध भक्त भगवान के दूत होते हैं, जो पतित जीवात्माओं के उद्धार के लिए ही इस भौतिक संसार में आते हैं, उनका और कोई प्रयोजन नहीं होता। <clears throat> एक और श्लोक पढ़ेंगे फिर समाप्त करेंगे। तस्मान्नाम्ना विष्णुरात इति लोके भविष्यति न संदेहो महाभागा महाभागवतो महान। राहुल प्रभु पढ़िए अनुवाद।
हरे कृष्ण प्रभु, दंडवत प्रणाम। इस कारण यह बालक संसार में विष्णुरात भगवान द्वारा रक्षित नाम से विख्यात होगा। हे महाभाग्यशाली, इसमें कोई संदेह नहीं है कि यह बालक महाभागवत उत्तम कोटि का भक्त होगा और समस्त गुणों से संपन्न होगा। हरे कृष्ण।
तो इस प्रकार पहले के जमाने में ब्राह्मण लोग गुणों को देख करके नाम दिया करते थे। अभी तो हम कुछ भी नाम रख लेते हैं, लोग क्या किस प्रकार के नाम रखते हैं उनको भी समझ में नहीं आता है। उनसे पूछो कि इस नाम का मतलब क्या है, तो वो नाम का मतलब भी उनको नहीं मालूम है। कई बार अभी नया फैशन चला है, माता पिता के नाम से थोड़ा थोड़ा कुछ अक्षर निकाल करके नया नाम निकाल करके दे देते हैं, वह बच्चा बेचारा अपने नाम का मतलब ही नहीं बता पाता है। तो एनीवे, पहले ब्राह्मण लोग गुणों के हिसाब से नाम देते थे। तो यहाँ विष्णुरात नाम परीक्षित महाराज को मिला, जिसका अर्थ है भगवान विष्णु के द्वारा जिसकी रक्षा की गई हो, इस प्रकार उनको नाम मिला। और ब्राह्मणों ने यह भविष्यवाणी की कि यह बालक बहुत ही महान है, ये महाभागवत है, उत्तम कोटि का भक्त है। ऐसी सुरक्षा उनकी विभिन्न शक्तियों द्वारा, भगवान की विभिन्न शक्तियों द्वारा भगवान सभी जीवों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। हर व्यक्ति को, चाहे नास्तिक हो आस्तिक हो, हर व्यक्ति को जीवन जीने के लिए सुरक्षा, पोषण इत्यादि भगवान वैसे ही प्रदान करते आ रहे हैं। लेकिन जब अनन्य भक्तों की बात आती है तो भगवान व्यक्तिगत रूप से स्वयं जाकर के उनकी रक्षा करते हैं। इसलिए यहाँ पर परीक्षित महाराज को विष्णुरात बोला गया है कि निजी रूप से, व्यक्तिगत रूप से भगवान ने उनकी आ, सुरक्षा की। विनीत प्रभु तात्पर्य पढ़िए आगे।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
भक्तों की तीन कोटियां हैं।
भक्तों की तीन कोटियां हैं, महाभागवत, अधिकारी ऐसे भक्त जो हैं और ज्ञान न
आपका आपका इंटरनेट डिस्टर्ब हो रहा है बहुत।
नेट का नेट में कुछ प्रॉब्लम आ रही है प्रभु जी। प्रभु जी मैं
हाँ। ओके, नहीं तो तब तक डिस्टर्ब हो रहा है। प्रमोदानंद प्रभु जी आप पढ़िए।
हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा प्रभु दंड प्रणाम प्रभु जी। भक्तों की तीन कोटियाँ तीन कोटियाँ हैं। महाभागवत, मध्यम अधिकारी तथा कनिष्ठ अधिकारी। ऐसे भक्त जो भगवान के मंदिर जाते हैं और आध्यात्मिक विज्ञान में पर्याप्त ज्ञान न होते हुए भी इस तरह भगवान के भक्तों के लिए किसी प्रकार का आदर न दिखाकर अर्च विग्रह की पूजा करके नमस्कार करते हैं। वे भौतिकवादी भक्त या कनिष्ठ अधिकारी अर्थात तृतीय कोटि के भक्त कहलाते हैं। दूसरे भक्त वे हैं।
तो यह तीन तीन प्रकार के भक्त हैं, इनका आपको याद रखना चाहिए। जो लोग पहली बार दूसरी बार सुन रहे हैं, हमने उपदेशामृत ग्रंथ में ही पढ़ा था, कनिष्ठ, मध्यम और उत्तम। तो कनिष्ठ अधिकारी कौन है? जो भगवान की तो बड़ी अच्छी से पूजा करते हैं, मंदिर में जाएँगे, नमस्कार करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन भक्तों का आदर नहीं करते हैं। वो बाकी भक्तों को ऐसे ही समझते हैं कि अरे ये तो क्या हमारे जैसे ही है। तो उस प्रकार से उनको कनिष्ठ अधिकारी बोला जाता है। दूसरे तरह के भक्त। संजय प्रभु पढ़िए।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम। दूसरे भक्त वे हैं जिन्होंने भक्त की जिन्होंने भगवान की शुद्ध सेवा की चित्त वृत्ति विकसित कर ली है और इस तरह वे अपने जैसे भक्तों के साथ मैत्री स्थापित करते हैं, नव दीक्षितों का पक्ष ग्रहण करते हैं और नास्तिकों से बचते हैं। वे द्वितीय कोटि के भक्त कहलाते हैं। किंतु जो लोग भगवान में सारी वस्तुएँ देखते हैं या प्रत्येक वस्तु को।
दूसरी कोटि के, दूसरी कोटि के भक्त कौन है? जो चार प्रकार की वस्तुएँ करते हैं। पहला, ईश्वर के प्रति प्रेम, भगवान कृष्ण के प्रति प्रेम। दूसरा, भक्तों के साथ मैत्री, जो भक्त हैं उनका भी वो सम्मान करते हैं, मैत्री रखते हैं। तीसरा, जो भक्ति के मार्ग में अनभिज्ञ हैं, ऐसे लोगों की मदद करते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर अनुकंपा करते हैं। और जो भक्ति में विद्वेषी हैं, ऐसे लोगों का उपेक्षा करते हैं। तो ये चार प्रकार से ये मध्यम अधिकारी अलग-अलग तरह से आदान प्रदान लोगों के साथ करता है और इनको मध्यम अधिकारी बोला जाता है। विनोद प्रभु आगे पढ़िए, उत्तम अधिकारी।
हरे कृष्ण प्रभु, दंडवत प्रणाम।
किंतु जो लोग भगवान में,
किंतु जो लोग भगवान में सारी वस्तुएं देखते हैं या प्रत्येक वस्तु को भगवान की समझते हैं और प्रत्येक वस्तु में भगवान का नित्य संबंध देखते हैं, जिससे उन्हें भगवान के अतिरिक्त कुछ भी नहीं दिखाई देता, वे महा महाभागवत या प्रथम कोट के भगवत भक्त कहलाते हैं। भगवान के ऐसे प्रथम कोट के भक्तगण भक्तगण सभी प्रकार के सभी प्रकार से पूर्ण होते हैं। इन कोटियों के अंतर्गत कोई भी भक्त स्वतः सर्व गुणों से संपन्न रहता है और इस तरह महाराज परीक्षित जैसे महाभक्त महाभागवत सभी प्रकार से पूर्ण होता है। क्योंकि महाराज परीक्षित का जन्म महाराज युधिष्ठिर के कुल में हुआ था, इसलिए उन्हें महाभागवत कहकर संबोधित किया है। जिस परिवार में महाभागवत जन्म लेता है वह भाग्यशाली होता है, क्योंकि ऐसे प्रथम कोट के भक्त के जन्म से भगवत कृपा से परिवार की भूत, वर्तमान तथा भविष्य की सौ पीढ़ियों के लोग मुक्त हो जाते हैं। अतएव भगवान का अन्य भक्त बनने मात्र से परिवार को सबसे बड़ा लाभ पहुंचाया जाता है। हरे कृष्ण प्रभु जी।
इस प्रकार फिर उत्तम भक्त के बारे में बताया जा रहा है। उत्तम भक्त कौन है? जो हर व्यक्ति में भगवान का अंश देखता है, हर व्यक्ति को अपने आप से श्रेष्ठ मानता है और भगवान की दर्शन हर जीवात्मा में करते हुए हर व्यक्ति की सेवा करता है, उत्तम अधिकारी कहलाता है। तो ऐसे उत्तम अधिकारी महाभागवत परीक्षित महाराज के जन्म से पूरा कुल पवित्र हो गया, पूरा कुल शुभमान हो गया और ब्राह्मणों ने युधिष्ठिर महाराज को इस प्रकार का आश्वासन दिया। आगे युधिष्ठिर महाराज और कुछ छोटे-छोटे प्रश्न पूछेंगे और फिर महाराज युधिष्ठिर के, महाराज परीक्षित के आगे के लालन पालन, बड़ा होना और बाद में फिर क्या हुआ उनके जीवन में, सब कुछ आगे हम लोग पाठ करेंगे। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय। किसी का कोई प्रश्न है?
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रभु जी।
धन्यवाद प्रणाम।
प्रभु जी पंचरात्रि का जो उसको डिस्प्ले करेंगे प्लीज।
हाँ, पंचरात्र विधि, पंचरात्र विधि वास्तव में हमारे शुद्धिकरण के लिए अनेक अनेक क्रियाओं का वर्णन हुआ है। जैसे हम घर में भगवान के विग्रहों की सेवा करते हैं, वो पंचरात्र विधि में आता है। हम भगवान का स्नान, वस्त्र, आरती इत्यादि करते हैं, भोग लगाते हैं, एकादशी जैसे पावन दिनों पर हम व्रत करते हैं, तीर्थ यात्राओं का भ्रमण करते हैं, वैष्णवों की सेवा करते हैं, यह सब पंचरात्र विधि में आता है। तुलसी को जल देना, तुलसी की सेवा करना, तो यह सारी वस्तुओं से हमारे अस्तित्व का शुद्धिकरण होता है। तो यह सभी के लिए शुद्धिकरण करने वाला है, लेकिन सामान्यतः जो लोग संस्कार नहीं करे हैं, सोलह संस्कार ठीक से नहीं हुए हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट, नाइन्टी नाइन भी नहीं, हंड्रेड परसेंट लोग कलयुग में नहीं कर पाते हैं ठीक से, उन लोगों का शुद्धिकरण के लिए एकमात्र उपाय होता है पंचरात्र विधि। कि चलो ठीक है, आपके जीवन में संस्कार नहीं हो पाए ठीक से, तो अभी कम से कम आप पंचरात्र विधि कीजिए, तुलसी की सेवा कीजिए, विग्रहों की सेवा कीजिए, व्रत कीजिए, भगवान के नाम का जाप कीजिए, भगवान की सेवा कीजिए, मंदिर में जाकर के सेवा कीजिए, तीर्थ स्थानों का भ्रमण कीजिए। इन सब पंचरात्र विधि से व्यक्ति धीरे धीरे शुद्ध हो जाता है। ठीक है,
Thank you Prabhu ji.
आशीष प्रभु।
राधे कृष्ण गुरु जी। मेरा प्रश्न ये था कि जैसे अभी आपने बताया कि जो अपने द्वारा जो दान दिया जाता है, तो दान जिसको दिया जाता है वो उसका कैसा प्रयोग करता है, उसके दान देने से उसके उस पर कुछ फर्क पड़ता है क्या?
बिल्कुल, जिस प्रकार हम दान किसी को देंगे, अगर वो पुण्य कर्म करेगा तो आपको भी उसका भाग मिलेगा, अगर वो पाप कर्म करेगा तो आपको उसका दान, उसका भाग मिलेगा, वो भक्ति करेगा तो आपको उसके भक्ति मिलेगी। तो अभी आपको चुनाव करना है किसको दान देना है।
और अपन जैसे किसी जरूरतमंद को देते हैं पर वो उसका क्या करता है ये अपने को कैसे पता चलेगा?
आप उसको, जैसे कोई भूखा है तो भगवान को भोग लगा करके प्रसाद दे दीजिए, प्रसाद दे सकते हैं। लेकिन आप पैसे देंगे, बाद में जाके वो शराब पिएगा, आपके ऊपर वो पाप आएगा।
जी।
तो इस प्रकार जरूरतमंद को अगर मदद करनी भी है, खूब सारा प्रसाद बनाइए, भोग लगाइए, फिर उस प्रसाद को बांटिए। इस्कॉन में हम इसी तरह करते हैं, हम हर मंदिर में प्रसाद वितरण होता है। अभी मैं पूना में हूँ, यहाँ पूरा दिन भगवान का प्रसाद बनता रहता है, हजारों लोग आकर के प्रसाद लेते हैं। उसमें कोई बुराई नहीं है क्योंकि वो भगवान का प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं। कई बार कभी बाढ़ आती है, ठंडी पड़ती है, इस्कॉन के द्वारा अलग अलग जगह पर जाकर के कंबल इत्यादि भी बांटे जाते हैं, तो उन सब कार्य में कोई बुराई नहीं है। लेकिन आप जब द्रव्य देंगे, उस द्रव्य को इस्तेमाल करके वो क्या पाप कर्म करेगा, फिर आपके ऊपर वो आएगा। तो इसलिए यहाँ पर विशेष बताया कि सोना चांदी जो द्रव्य इत्यादि का दान किया, वह महाराज युधिष्ठिर ने ब्राह्मणों को किया, तो वह बहुत विशेष बात है, उसका ध्यान रखना।
धन्यवाद प्रभु जी।
हरे कृष्ण। विनोद प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी प्रश्न है, जैसे कि भगवान ने भागवत में भी कहा है, गीता में भी कहा है कि पुरुष सिर्फ कृष्ण भगवान ही है।
हम्म।
बीजम मम सर्वभूतान विधि पार्थ सनातनम, भगवान कृष्ण गीता में भी कहते हैं सातवें अध्याय के दसवें श्लोक में।
हम्म।
तो बाकी के सभी पुरुष नहीं है।
हाँ।
तो ये जीव आत्मा जितनी भी है उन वो न नर है न नारी है।
हम्म।
तो फिर उनके योनि का निर्धारण प्रभु जी कैसे होता है, वो वो कौन से कर्म?
देखिए, जब कोई जीवात्मा बहुत ही ज्यादा पुरुष तत्व जताना चाहता है, वह भोक्ता बनना चाहता है, तो पुरुष बनता है। पुरुष बनकर के सर्वप्रथम जब जीवात्मा इस भौतिक संसार में आता है तो कभी-कभी कोई शास्त्रों में लिखा है ब्रह्मा बनता है, मतलब पुरुष बनता है, और कभी-कभी घास इत्यादि बनता है, पुरुष योनि में ही उसको जन्म मिलता है। लेकिन अब दूसरा नियम लागू होता है, अंतकाले च मामेव, जो भगवान ने गीता में बताया है, यम यम वापि स्मरण भावम त्यजन्ते अंत कलेवरम। अंत समय में जो याद करेगा अगले जीवन में वो बन जाएगा। तो अंत समय में फिर क्या याद करता है? अपनी पत्नी को याद करता है। पत्नी को याद करके मरता है तो अगले जीवन में फिर स्त्री बन जाता है। तो उस प्रकार से भावना तो पुरुषत्व की है, भावना तो पुरुष बन के भोग, भोग करने की है, लेकिन अंत समय में फिर अपनी पत्नी को याद करता है, अगले जन्म में महिला बन जाता है।
जी।
इसलिए मैं वो संडे क्लास में बता रहा था पिछली कि इसलिए माताओं की जनसंख्या ज्यादा होती है पुरुषों से।
जी।
आप देखिए भारत में भी देखिए, क्योंकि सभी अपनी पत्नियों को याद करके मरते हैं, अगले जीवन में फिर महिला बन जाते हैं। तो उस प्रकार से चलता रहता है, पुरुष महिला पुरुष महिला के स्थान से उनका जीवन चलता रहता है।
<laughs> जी। जी धन्यवाद धन्यवाद।
ठीक है राहुल प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी मेरा प्रश्न एक था कि जैसे आपने थोड़ी देर पहले बताया था ना कि भगवान सभी में विद्यमान होते हैं, चाहे वो अच्छे हो या बुरे हो। तो जब हम किसी को भी कुछ समझा रहे होते हैं, जैसे ही हम बोलते हैं कि भगवान सभी में है, अच्छे में भी बुरे में भी, तो वो फिर शुरू हो जाते हैं कि फिर बुरे कर्म भी तो भगवान ही करा रहे हैं, तो उसको हम कैसे समझा पाए थोड़ा?
हम्म। देखिए, ये हमने पहले भी कई बार चर्चा की है। भगवान कभी भी जीवात्मा की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप नहीं करते। He never interferes in the free will of the jiva. जो उनकी स्वतंत्रता है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता भगवान ने दी है, उसके अंदर हस्तक्षेप नहीं करते। तो जब जीवात्मा भौतिक संसार में कोई गलत काम करता है, परमात्मा उसको अंदर से शिक्षा प्रदान करते हैं। कोई भी आदमी जब गलत काम करता है, उसको अंदर से एक बात आती है कि नहीं, मैं गलत काम कर रहा हूं, लेकिन फिर भी भगवान उसको स्वतंत्रता देते हैं डिसीजन लेने की कि उसको ये काम करना है या नहीं करना है। अब उसके बाद अगर वो गलत काम करता है तो फिर कर्म बंधन के माध्यम से भगवान उसको पाप भी देते हैं, उसके उसको फिर कष्ट भी भोगना पड़ता है। तो ऐसे व्यक्तियों को हमको बताना चाहिए कि देखो, हाँ, भगवान सबके हृदय में बैठ करके बात मानते हैं, लेकिन उसका अर्थ यह नहीं है कि आपको बाद में फल नहीं मिलेगा। उन्होंने आपको दोनों चीजें बताई कि आप पुण्य कर्म करो आपको अच्छा फल मिलेगा, बुरे कर्म करोगे बुरा फल मिलेगा। अब आप अगर चुनते हो कि मुझे बुरा कर्म करना है तो फिर आप उस प्रकार की पीड़ा के लिए भी तैयार रहिए जो उसके फल स्वरूप आने वाली है, क्योंकि भगवान उस पिता के समान है जो बच्चों की जिद तो मानते हैं, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि बच्चे फिर बीमार नहीं पड़ेंगे। बच्चा बीमार है फिर भी जिद करके आइसक्रीम खाना चाहता है, पिता दिला सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसको अब बीमारी उसको नहीं पापा को होगी, ऐसा नहीं, बीमारी भी फिर उसको ही भोगना पड़ेगी। तो उस प्रकार के हमको समझना पड़ेगा कि हमारे डिसीजंस के जिम्मेदार हम हैं। भगवान हमें अंदर से प्रेरणा दे रहे हैं, शास्त्रों के माध्यम से बाहर से प्रेरणा दे रहे हैं, उसके बाद भी अगर हम गलत काम करते हैं तो फिर हम ही दोषी हैं, हमको उसके लिए भगवान के ऊपर दोष नहीं मथना चाहिए। ठीक है
जी प्रभु, thank you so much. Hare Krishna.
Sonu Mata ji,
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी आपने आज जो बताया उसके हिसाब से क्या माने कि ज्योतिष विद्या सही है?
ज्योतिष विद्या सही है, ज्योतिषी सही है कि नहीं उसकी गारंटी नहीं है। अंतर समझ में आ रहा है?
जी।
ज्योतिष विद्या एकदम सही है, लेकिन जो ज्योतिष देखने वाला है उसको विद्या आती है कि नहीं वो मालूम नहीं, वो कंफर्म नहीं है।
अच्छा।
ज्योतिष विद्या ठीक ही है क्योंकि भगवान के जो वेद हैं, वेदों में वर्णित ज्योतिष विद्या है कि किस प्रकार नक्षत्रों की गणना से बताया जा सकता है कि व्यक्ति का भविष्य क्या है।
जी।
लेकिन आजकल सौ रुपए पांच सौ रुपए के लिए कोई ज्योतिष आपका भविष्य बता रहा है, आप थोड़ा विचार करके देखिए, वो अगर इतना ही महान होता तो सौ रुपए के लिए दो सौ रुपए के लिए वो आपका क्यों भविष्य देखता था। तो इस प्रकार से लोग अभी जो इसको बिजनेस बना लिए हैं, वह गारंटी नहीं है कि वो असली है कि नहीं, लेकिन हाँ विद्या तो असली है। अब वह असली अगर ज्योतिषी मिल जाए तो बात अलग है।
जी, थैंक यू प्रभु जी।
ठीक है,
हरे कृष्णा।
मीनाक्षी ब्रजलक्ष्मी माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। माता जी, प्रभु जी मेरा दो प्रश्न है। एक आप कृपाचार्य के बारे में बताया, तो उनका एग्जैक्ट पोजीशन क्या होता है प्रभु जी हस्तिनापुर की सभा में? और दूसरा प्रश्न है, वो जीव का जर्नी कैसे होता है प्रभु जी? एक योनि से अब आप, आप बताया था अंत काल में तब वो स्मरण, स्त्री को स्मरण करते तो अगले जन्म में श्री का शरीर मिलता है, तो इसका एग्जैक्ट जर्नी कैसे होता है प्रभु जी? हरे कृष्णा।
कृपाचार्य, पहला आपका जो प्रश्न है कृपाचार्य, कृपाचार्य द्रोणाचार्य के समान ही शास्त्रों शस्त्रों में बड़े निपुण थे, तो शस्त्र शिक्षा भी दिया करते थे, और क्योंकि वो ब्राह्मण थे तो वह he was like a advisory to the kingdom of Hastinapur. तो वो एक आ, What you call advisory in Hindi, वह एक प्रकार की सलाहकार सलाहकार थे और उस प्रकार से गाइडेंस देते थे हस्तिनापुर में।
सलाह।
बाद में जाकर के जब महाराज युधिष्ठिर जीत गए तो उन्होंने पुनः कृपाचार्य को निवेदन किया कि आप अभी आइए और हमको भी सलाह दीजिए जैसे आप पहले कुरुवंश को दिया करते थे। तो फिर दोबारा से कृपाचार्य आकर के, क्योंकि वो ब्राह्मण थे और ब्राह्मणों के सलाह से, ब्राह्मणों के मार्गदर्शन में ही क्षत्रिय लोग राज्य किया करते थे। तो धौम्य धौम्य ऋषि भी जो पांडवों के पुरोहित हैं और कृपाचार्य, ये दोनों मिलकर के युधिष्ठिर महाराज के सलाहकार बने। तो उस प्रकार कृपाचार्य की स्थिति है। दूसरा आपने जो प्रश्न पूछा कि जीव की किस प्रकार से यात्रा होती है, तो प्रभुपाद इसको बहुत अच्छे समझाते हैं। हम लोग इसको तृतीय स्कंद में पढ़ेंगे, थर्ड कैंटो में, किस प्रकार जब जीवात्मा भौतिक शरीर धारण करने के लिए तैयार होता है और भगवान से विलग होके आध्यात्मिक संसार से यहाँ पर आना चाहता है, तो सर्वप्रथम वर्षा के माध्यम से पृथ्वी पे आता है। उस वर्षा से वह सबसे पहले पेड़ बनता है, पेड़, घास इत्यादि, यानी कि प्लांट्स, वह बनता है। उसके बाद वह कीट पतंग बनता है, उसके बाद वो एक्वेटिक्स, जलचर प्राणी बनता है, उसके बाद थलचर प्राणी बनता है। और जब वो थलचर प्राणियों में शुद्ध होता जाता है, फिर उसको अंततः मानव शरीर मिलता है। इस प्रकार उसकी सदगति होती जाती है। अब मानव शरीर में आने के बाद अब निर्णय है कि क्या वो भक्ति करके पुनः आध्यात्मिक संसार में जाएगा या फिर उसको भौतिक संसार में ही रहना है। तो यह उसका ऑप्शन मानव जाति में उसको मिलता है। अब अगर वो अच्छे कर्म करेगा तो हो सकता है देवता, ब्रह्मा इत्यादि बन जाए। अगर वो बुरे कर्म करेगा फिर से पशु बन सकता है। अगर भक्ति करेगा तो वो भगवत धाम जा सकता है। ये तीनों ऑप्शन उसको मानव जाति में मिलते हैं। तो ये एक मोटा मोटी किस प्रकार से जीवात्मा भौतिक संसार की यात्रा शुरू करता है बताया गया है। ठीक है,
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी, अभी जो आपने बताया कि वर्षा के माध्यम से, तो मैंने अ, ऐसे ही वैश, किसी वैष्णव की क्लास में ही सुना था कि जीव जब सबसे पहले इच्छा करता है कि वो भगवान को जब देखता है, भगवान से ईर्ष्या करता है, तभी तो उसका दोबारा जन्म होता है धरती पर।
हाँ।
और वो ईर्ष्या करके जब आता है नीचे तो सबसे पहले ब्रह्मा बनता है, और फिर ब्रह्मा बनता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे उसका पतन होता जाता है, और फिर वो मनुष्य योनि में तो बहुत बाद में ऐसे बताया है कि आता है, जबकि अभी जो आपने बताया उसमें धीरे धीरे उन्नति की और मतलब वैसा वर्षा हो गया।
हाँ मैं हाँ मैं अभी थोड़ी देर पहले वही बता रहा था कि ब्रह्मा भी बनता है, मैंने अभी क्लास के बीच में बताया था। कई बार ब्रह्मा बनता है, कई बार वर्षा के माध्यम से जीवात्मा पेड़ पौधों से भी शुरुआत करता है। दोनों ही व्याख्या दी गई है शास्त्रों में, दोनों ही ठीक है, लेकिन मुख्य बात है कि अभी हम मनुष्य, अभी हमको जाना कहाँ है, मुख्य बात वह है। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो ज्यादा उसके पीछे नहीं पड़ता है कि आप कैसे बीमार पड़े, आपने कौन सी फ्लेवर की आइसक्रीम खाई थी, आपने एक किलो खाई थी कि दो किलो खाई थी। अभी वो बताएगा कि आपको ठीक कैसे होना है। उसी प्रकार से शास्त्रों में अलग अलग व्याख्याएं हैं कि कैसे जीवात्मा भौतिक संसार में बंध गया, कैसे अलग अलग योनियों में जा रहा है। दोनों ही सही है। हो सकता है कई जीवात्माओं के लिए ऊपर से ब्रह्मा से शुरू करके नीचे अधोगति होती हो, और कई जीवात्माओं के लिए नीचे की निम्न योनियों से वो शुद्ध होते होते, ऐसा ही बताया गया है कि लास्ट योनि उसको ब्रह्मा की मिलती है, क्योंकि ब्रह्मा निष्पाप होते हैं, और फिर जब प्रलय आती है तो ब्रह्मा भगवत धाम चले जाते हैं, ऐसा भी बताया गया है। तो दोनों ही सही है, लेकिन मुख्य बात महत्वपूर्ण क्या है कि अभी हमको क्या करना है, किस प्रकार इस भौतिक बंधन से मुक्त होकर भगवान के धाम जाना है। ठीक है,
Thank you Prabhu ji, thank you so.
Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय, समवेत भक्त वृंद की जय, निताई गौर प्रेमानंदे हरि बोल। हरे कृष्णा।